नफरत के बाजार में मोहबबत की दुकान खोलनी है सबको एक साथ लाना है और एक साथ मिलकर प्रगती करने है और आज बीजेपी के लोग सामने आके कह रहे हैं कि हम गुरु नानक जी की सोच पर आक्रमन करेंगे और उसको हम खतम कर देंगे एक तरफ नरेंद्र मोदी जी और बीजेपी के लोग जो इसको खतम करना चाहते हैं और दूसरी तरफ कॉंग्रेस पार्टी जो सम्विधान की रक्षा कर रही है तीन काले कानून लाए और जब पंजाब के किसान हर्याना के किसान महराष्टा के किसान मध्य प्रदेश के किसान सडक पर उतरे तो नरेंद्र मोदी जी ने उनको आतंकवादी का 16 लाग करोड रुपे उन्होंने 22 लोगों का कर्जा माथ किया मगर पंजाब के किसान का बाकी प्रदेशों के किसानों का एक रुपिया उन्होंने कर्जा माथ नहीं किया अयसे UPS सरकार ने किसानों का करजा माउप किया था, वैसे ही Congress Party पंजाब के किसानों का, बाकी देश के किसानों का करजा माप करने जा रही है, उनके इंटर्व्यूद चल रहे है, मीडिया के चार चमचे बेठा देते हैं, उनसे सवाल पूछते हैं, नरेंद्र मोदी जी जव से खाते हो कि हिंदुस्तान के सारे के सारे इंफ्रस्ट्रक्चर को एरपोर्ट को पॉर्ट को अधानी को पकड़ा दो गरीब हर गरीब महिला के बैंक अकाउंट में चार जुलाई को सुबह आप उठेंगी नौ बजे आप अपना बैंक अकाउंट फोल के देखेंगी और उसमें इंडिया गटबंदिन की सरकार ने 8500 रुपए आपके लिए अंदर डाल दिये हो इसे ही आपने इस पैसे से ये चीजें खरीदनी शुरू की वैसे ही हिंदुस्तान की फैक्ट्रियां अमरित सर की बंद फैक्ट्रिया एक बार फिर शुरू हो जाएंगी और हिंदुस्तान के बेरोजगार युवाओं को उनी फैक्ट्री में पैसा मिले इंडिया सरकार मज पहली नौकरी पक्की का अधिकार केसी वेनुगोपाल जी प्रताप सिंग बाजवा जी हरीश चौदरी जी हमारे कैंडिडेट गुर्जीत सिंग औजला जी एक सेकंड औजला जी यहां आई है गुर्जीत सिंग औजला जी स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के वरिष्ट निता हमारे प्यारे कारे करता प्रेस के हमारे मित्रों भाई और बहनों पंजाब के युवाओं आप सब का यहां बहुत बहुत स्वागत दूर दूर से आप आए इतनी गर्मी में आप आए इसके लिए दिल से आपका धन्यवाद करता हूँ पंजाब पंजाब का मूड कैसा है मूड कैसा है आपका आप जानते हो कि आप लोग देश का मूड बनाते हो बाईयों और बहनों यह जो लड़ाई चल रही है यह मामूली चुनाव नहीं है यह अजादी के पहली बार यह दूसरा दूसरे तरीके का चुनाव है क्योंकि इस चुनाव में नरेंद्र मोदी जी और बीजेपी के सीनियर नेता समविधान पर आक्रमन कर रहे है पहली बार इंडिपेंडन्ट हिंदुस्तान के इतिहास में उनकी पार्टी के नेताओं ने खुल कर कहा है कि अगर हम चुनाव जीत गए तो हम इस समविधान को बदल देंगे रद कर देंगे खतम कर देंगे फेक देंगे अब इसका मतलब समझी है लोग सोचते हैं कि यह समविधान सत्तर असी साल पुरानी किताब है वो सही है मगर इस समविधान के अंदर जो सोच है वो सत्तर असी साल पुरानी सोच नहीं है वो हजारों साल पुरानी सोच है मैं अमरित सर में हूँ अगर आप गुरु नानक जी की सोच को देखें और समझें तो आपको पता लगेगा कि इस समविधान में गुरु नानक जी की सोच है और मैं उससे आगे जाता हूँ कि इस समविधान की जो नीव है इस समविधान की जो नीव है वो गुरु नानक जी ने रखी थी उनकी सोच ने रखी थी और सिरफ गुरु नानक जी ने नहीं ऐसे हिंदुस्तान में अलग-अलग महापुर्शों ने वो ही सोच देश के सामने रखी थी चाहे वो भुद्धा हो बुद्ध भगवान हो नरायन गुरु जी हो बसवना जी हो इन सब की सोच इस किताब में है और आज बीजेपी के लोग सामने आके कह रहे हैं कि हम गुरु नानक जी की सोच पर आक्रमन करेंगे और उसको हम खतम कर देंगे उस सोच का रेप्रेजेंटेशन मौडरन हिंदुस्तान में गुरु नानक जी की सोच का यही रेप्रेजेटेशन है गुरु नानक जी ने कहा था कि सब लोग समान है सब की इज़द होनी चाहिए सब का आदर होना चाहिए सब के साथ मौपत होनी चाहिए यह Constitution भी वो ही कहता है तो चुनाओ दो विचारधाराओं के बीच में है एक तरफ नरेंद्र मोदी जी और बीजेपी के लोग जो इसको खतम करना चाहते हैं और दूसरी तरफ कॉंग्रेस पार्टी जो समविधान की रक्षा कर रही है कॉंग्रेस पार्टी देश की जनता के साथ अमबेटकर जी के साथ ये Constitution लाई थे तो अगर बीजेपी इस पर आक्रमन कर रही है तो वो अमबेटकर जी की सोच पर भी आक्रमन कर रही है भाईयों और बेहनों आप देश में किसानों की हालत जानते हों और आप ये भी जानते हो कि पिछले दस सालों में नरेंद्र मोदी जी ने हिंदुस्तान के किसानों के लिए पंजाब के किसानों के लिए इतना सा भी नहीं किया उल्टा आप पर आक्रमन किया तीन काले कानून लाए और जब पंजाब के किसान हर्याना के किसान महराष्टा के किसान मध्य प्रदेश के किसान सड़क पर उत्रे तो नरेंद्र मोदी जी ने उनको आतंकवादी कहा ये बात हम कभी नहीं भूल सकते हैं 16 लाग करोड रुपे उन्होंने 22 लोगों का कर्जा माफ किया मगर पंजाब के किसान का बाकी प्रदेशों के किसानों का एक रुपिया उन्होंने कर्जा माफ नहीं किया है और खुल कर कहते है कि मैं किसानों का कर्जा माफ नहीं करूंगा क्यूंकि इस से किसानों की आदत बिगड़ती है मैं आप से पूछना चाहता हूँ अदानी का कर्जा माफ होता है 16 लाग करोर रुपे 22 लोगों का कर्जा माफ होता है तो उनकी आदत नहीं बिगड़ती है मगर पंजाब के किसान का कर्जा माफ होता है तो किसान की आदत बिगड़ती है ये कैसी सोच है कन्या कुमारी से कश्मीर तक में पैदल चला पंजाब से निकला और हजारों किसानों से मैंने बात कि और किसानों ने सिर्फ तीन चीज़े मुझे बोली जो आपके दिल में थी सबसे पहले आपने कहा कि देखिये राहूल जी हमें बात समझनी आती है हमने क्या गल्ती किये उनका कर्जा माफ हो जाता है अदानी अंबानी के लिए कानून बनते हैं मगर हमारा कर्जा कभी माफ नहीं होता यह आपने पहली बात बोली दूसरी बात आपने बोली कि राहूल जी हम मार्केट में जाते हैं अलग-अलग प्रोडक्स करीते हैं शर्ट करीते हैं पैंट करीते हैं मोबाइल फोन खरीते हैं सब प्रोडक्ट के लिए सही दाम मिलता है, दाम लिक्खा होता है, मगर जब हम अपना अनाज बेचते हैं, शुगर केन बेचते हैं, आलू बेचते हैं, तो हमें सही दाम नहीं मिलता और तीसरी बात आपने कही, कि नरेंद्र मोदी जी बीमा योजना लाए हैं, इस योजना से 16 कमपनियों को फाइदा होता है, हमारा नुकसान होता है, आंदी आती है, तुफान आता है, कमपनी इसको हम फोन लगाते हैं, इमेल भेजते हैं, कमपनी जवाब देती हैं कि आपको बीमा का पैसा नहीं दे सकते हैं, ये तीन चीजें, पंजाब के किसानों ने, बाकी देश के किसानों ने मुझे कहीं, तो इन तीन सवालों के मैं आज आपको जवाब देना चाहता हूँ, पहला काम, जैसे यूपीए सरकार ने किसानों का कर्जा माप किया था, वैसे ही कॉ इंगरेस पार्टी पंजाब के किसानों का बाकी देश के किसानों का कर्जामाप करने जा रही है। दूसरी बात कि दूसरी बात यह सिरफ एक बार नहीं होगा। हम सरकार में एक ग्रूप बनाएंगे जो किसानों की financial situation को study करेगा और जब भी हिंदुस्तान के किसानों को कर्जा माफी की जरूरत होगी इंडिया गटबंदन की सरकार किसानों का कर्जा माफ करेगी एक बार नहीं अनेक बार हम ये काम करने के लिए त्यार है दूसरी बात नरेंद्र मोधी जी ने साफ कहा कि कानूनी MSP हम नहीं देंगे मैं यहाँ आपको साफ कह रहा हूँ इंडिया गटबंदन की सरकार पंजाब के किसानों को हिंदुस्तान के किसानों को गैरंटी करके कानूनी minimum support price देने जा रही है और तीसरा काम जो आपने भीमा की बात बोली नरेंद्र मोधी जी का जो भीमा का प्रोग्राम है वो 16 कंपनियों की मदद करता है इस प्रोग्राम को हम restructure करेंगे किसान friendly भीमा योजना बनेगी और 30 दिन के अंदर हिंदुस्तान के सब किसानों का पैसा उनके खाते में चला जाएगा उससे जाधा delay नहीं होगा ये ये थी बात किसानों की अब भाई और बेनों नरेंद्र मोधी जी ने अरब पतियों का काम किया आपने देखा होगा पता नहीं देखा नहीं देखा उनके आज कल बड़े इंटर्वियूज चल रहे हैं देखा आपने देखा उनके इंटर्व्यू चल रहे हैं मीडिया के चार चम्चे बठा देते हैं उनसे सवाल पूछते हैं नरेंद्र मोदी जी जवाब देते हैं सवाल कैसे होते हैं नरेंद्र मोदी जी आप आम कैसे खाते हो काट के खाते हो या चूस के खाते हो एसे सवाल चल रहे है तो उन इंटर्विव में एक चमचे ने उनसे पूछा मोधी जी हिंदुस्तान में अमीर लोग अमीर होते जा रहे हैं और गरीब लोग गरीब होते जा रहे हैं इसके बारे में आप क्या सोचते हो नरेंदर मोधी जी का जवाब आता है सोचते हैं पहले वो थोड़ी देर सोचते हैं ऐसे सोचते हैं फिर कहते हैं क्या चाहते हो कि मैं सब को गरीब बना दूँ नहीं मोधी जी हम चाहते हैं कि जो आप अमीरों के लिए करते हो अरब पतियों के लिए करते हो वो आप गरीबों के लिए करो अच्या एक नई बात चली है पता नहीं आपने सुना नहीं सुना उन्हीं चंचों के साथ इंटर्वियू में एक चंची पुछती है नरेंद्र मोधीजी आप में इतनी उर्जा कहां से आती है इतनी एनर्जी कहां से आती है नरेंद्र मोदीजी का जावा आता है मैं बायोलोजिकल नहीं हूँ बायोलोजिकल नहीं हूँ पता नहीं चीजें कैसे होती है परमात्मा ने मुझे भेजा है और मैं बायोलोजिकल नहीं हूँ मैं परमात्मा का काम करता हूँ मुझे परमात्मा ने मिशन पे बेजा है मतलब हिंदुस्तान के बड़े से बड़े महापुर्शों ने ये बात नहीं बोली मगर नरेंद्र मोधी जी को लगता है कि परमात्मा ने उनको चुना है सिर्फ उनको हम सब बायोलोजिकल है हिंदुस्तान के किसान, मजदूर, प्रेस, रिपोर्टर सब बायोलोजिकल मगर नरेंद्र मोधी बायोलोजिकल नहीं एक व्यक्ति को बेजा है परमात्मा ने बेजा है मैं सोच रहा था नरेंद्र मोधी जी ये फीलिंग आपको कब आती है ये आपको 24 घंटे लगता है या सुबह ऐसा लगता है या शाम को लगता है और ये जो आपको फीलिंग आई ये नोट बंदी से पहले भी आई थी किया गलट GST लागू करने से पहले आई थी ये मैं सवाल पूछ रहा हूँ क्योंकि नरेंद्र मोधी के हाथ में परमानू बं का स्विच है खेर बड़े इंटर्विव चल रहे हैं उसमें नरेंद्र मोधी जी टिपनी दे रहे हैं शायद परमात्मा ने कहा है कि हिंदुस्कान के सारे के सारे इंफ्रस्ट्रक्चर को एरपोर्ट को पॉर्ट को अधानी को पकड़ा दो मगर पिछले दस साल उन्हें ने यही किया है तो अब हम उल्टा करने जा रहे है उन्होंने बाइस अरब पती बनाए हम करोडों लाखपती बनाएंगे कैसे बनाएंगे महलक्ष्मी योजना हिंदुस्कान के सब गरीब लोगों की लिस्ट बनेगी हर गरीब परिवार की लिस्ट बनेगी पंजाब में, हर्याना में, बाकी प्रदेशों में और हर परिवार में से, हर गरीब परिवार में से एक महिला का नाम चुना जाएगा करोडों महिलाओं के नाम आएंगे चार जून को इंडिया गडबंदन की सरकार चुनी जाएगी और हम काम शुरू कर देंगे हर गरीब, हर गरीब महिला के बैंक अकाउंट में चार जुलाई को सुबह आप उठेंगी नो बजे आप अपना बैंक अकाउंट खोल के देखेंगी और उसमें इंडिया गडबंदन की सरकार ने 8500 रुपए आपके लिए अंदर डाल दिये होंगे जुलाई, अगस, सब्तमबर, अक्टूबर, नुवेंबर, डिसेंबर चलता जाएगा हर महीने कटा-कट, कटा-कट, कटा-कट 8500 रुपए अंदर साल के एक लाख रुपए हिंदुस्तान के हर गरीब परिवार के बैंक अकाउंट में जाएगा ये करांतिकारी काम है, ऐसा काम किसी भी सरकार ने आज तक नहीं किया है ये हम करने जा रहे हैं आप सोचिए सबसे गरीब परिवारों को साल का एक लाख रुपए महीने का 8500 रुपए इस से गरीबी पर बहुत जबरदस्ट चोट लगेगी लिस्ट में किसानों के परिवार होंगे मज़़ूरों के परिवार होंगे बेरोजगार युवा होंगे और सीधा हम उनके बैंक अकाउंट में पैसे का इंजेक्शन डाल रहे है इसके पीछे सोच है बाई और मैंनों इसके पीछे सोच है आइडिया क्या है मैं आपको बताता हूँ नरेंद्र मोदी जी ने 22 लोगों को लाखों करोड रुपए दिये अंबानी अदानी जैसे लोगों को उन्होंने उस पैसे को लंडन में खर्च किया दुबाई में खर्च किया हिंदुस्तान के बाहर खर्च किया जमीन खरीदी, होटेल खरीदे जब आपके पास पैसा आएगा आप इसको लंडन में नहीं खर्च करोगे आप इसको पंजाब में खर्च करोगे गाउं में खर्च करोगे शेहनों में खर्च करोगे शर्ट खरीदोगे, पैंट खरीदोगे जूते खरीदोगे मोबाइल फोन, मोटर साइकल ये चीज़ें आप खरीदोगे और जैसे ही आपने इस पैसे से ये चीज़ें खरीदनी शुरू की वैसे ही हिंदुस्तान की फैक्टरियां अमरिट सर की बंद फैक्टरियां एक बार फिर शुरू हो जाएंगी और हिंदुस्तान के बेरोजगार युवाओं को उनी फैक्टरिय में पैसा मिलेगा तो एक प्रकार से हम हिंदुस्तान की एकॉनुमी को जंप स्टार्ट करने की कोशिश कर रहे हैं वैसे मोटर साइकल में आप पेट्रोल डालते हो और पिर चाबी घुमाते हो वैसे ही हम आपके जेब में पैसा डाल रहे हैं आपके बैंक अकाउंट में पैसा डाल रहे हैं और उस पैसे से हिंदुस्तान की अर्विवस्ता जंप स्टार्ट होगी, स्टार्ट हो जाएगी किसानों को हम कर्जा माफ कर रहे हैं गरीबों के बैंक अकाउंट में एक लाख रुपए डाल रहे हैं आज मजदूरों को मनरेगा के लिए दो सो पचास रुपए मिलता है इंडिया सरकार मजदूरों को मनरेगा के लिए चार सो रुपए देने जा रही है आश्या और आंगनवारी के जो महिलाएं है आपकी जो भी आज आमदनी है चार जून के बाद हम उसको दुगना कर देंगे डबल कर देंगे अब आई बात बेरोजगार युवाओं की नरेंद्र मोदी जी ने हिंदूस्तान के युवाओं से कहा था दो करोड युवाओं को मैं रोजगार दूँगा प्राइविटाइजेशन किया सरकारी वेकंसीज नहीं भरी अमरित सर पंजाब और पूरे हिंदूस्तान के स्मॉल और मीडियम बिजनसेश को खतम कर दिया गलत जी एस्टी लागू की नोट बंदी कर दी और इसका नतीजा हिंदूस्तान देख रहा है आज हिंदूस्तान के युवाओं को रोजगार मिल ही नहीं सकता अमबानी और अधानी रोजगार नहीं दे पाते दे नहीं सकते रोजगार स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री देती है चोटी-चोटी फैक्ट्रियां देती है रोजगार एग्रिकल्चर में दिया जा सकता है तो हम पहला काम सरकारी नौकरियों को भरने का करने जा रहे हैं तीस लाख सरकारी नोकरियां आज हिंदुस्तान में खाली हैं, हमारा पहला कदम उन नोकरियों को आपके हवाले करने का होगा, दूसरा काम और करांतिकारी काम, हिंदुस्तान के युवाओं को मैं कहना चाहता हूँ, अर अब पतियों के बेटे, जॉब मार्केट में जाने से पहले एक साल की टेंपररी नौकरी करते हैं उसमें उनको ट्रेनिंग मिलती है पैसा मिलता है और जॉब मार्केट में अंदर जाने का मौका मिलता है मगर ये फैसिलिटी गरीब युवाओं को नहीं मिलती बेरोजगार युवाओं को नहीं मिलती हमने पहले मनरेगा में रोजगार का अधिकार दिया था उससे करोणों लोगों को फाइदा हुआ मगर जो हमारे graduates हैं, undergraduates, diploma holders इस योजना से उनको फाइदा नहीं हुआ इसलिए हम graduates को, diploma holders को, university college graduates को एक नया अधिकार देने जा रहे हैं पहली नौकरी पक्की का अधिकार private sector में, public sector में, BHEL, HAL सरकारी हस्पतालों में, सरकारी colleges, universities में सरकारी offices में आपको एक साल की नौकरी का अधिकार मिलेगा बहतरीन ट्रेनिंग मिलेगी हर महीने आपके bank account में 8500 रुपय जाएंगे साल के आपको एक लाक रुपया मिलेगा हिंदुस्तान के सारे के सारे बेरोजगार युवाओं को ये facility मिलेगी इस से हिंदुस्तान को एक trained workforce मिलेगी बेरोजगार युवाओं के जेब में पैसा जाएगा उनको experience मिलेगा और वही पैसा जो उनके जेब में जाएगा जैसे महिलाओं का पैसा अर्द्विबस्ता को चालू करेगा वैसे ही ये पैसा भी अर्द्विबस्ता को जंप स्टार्ट करेगा तो ये हमारी सोच है मेन चीज समविधान की रक्षा गुरु नानक जी की सोच की रक्षा भाई चारा और जैसे अपने जैसे मैंने भारत जोड़ो यात्रा में कहा था नफरत के बाजार में महबबत की दुकान खोलनी है सब को एक साथ लाना है और एक साथ मिलकर प्रगति करनी है ये आपके लिए मेरा मेसिज है आखरी बात कहना चाहता हूँ मैं यहां आया था अमरिच सर्थ गोल्डन टेंपल में मैंने सेवा की उससे पहले भी किया था मत्था टेकता था मगर सेवा नहीं की थी जब मैंने सेवा की तो बिलकुल दूसरे तरीके से मुझे बात समझ आई इतनी शांती मिली और थोड़ा सा जो आपका ये धर्म है सुन्दर धर्म है इसके बारे में थोड़ा सा मुझे समझ आया तो मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि अमरिट सर और गोल्डन टेंपल को हमें एक ग्लोबल सेंटर बनाना चाहिए धार्मिक सेंटर पिल्ग्रमिज सेंटर और ये जो सोच है और जो शांती वहां मिलती है इसको पूरी दुन्या में हम सब को मिलकर फैलाना चाहिए और इस काम को मैं आपको कह रहा हूँ कि इस काम को करने में जो भी मैं कर सकूंगा जितनी में मैं शक्ति डाल पाऊंगा मैं डालने जा रहा हूँ आप आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद और जो गुरु नानक जी ने गुरु गोविंद सिंग जी ने रास्ता हमें दिखाया है उस रास्ते पे हम सब को मिलकर आगे बढ़ना चाहिए बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जै हिंद जै पंजाब